जय हिंद प्यारे साथियों, मैं हूं बैजनाथ और आप देख रहे हैं आपका प्यारा यूट्यूब चैनल Exam Tak Warriors पर। दोस्तों ये वीडियो उन डीडीए के स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने जेएसए का फॉर्म फिलअप किया हुआ है। बाकी अगर आप पटवारी या फिर किसी अदर पोस्ट के लिए देख रहे हैं तो इस वीडियो को आप स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओनली जेएसए स्टूडेंट के लिए वीडियो पूरा फुल प्रिपेयर किया गया है। Dda Junior Secretriat Assistant पूरा मुद्दे पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं। अब सिर्फ सौ पर फाइट करो। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बहुत सारे जो है स्टूडेंट ना छट गए हैं और लगभग हम बात करेंगे चौबीस सौ स्टूडेंट छाटे गए हैं। चौबीस चौबीस हज़ार कितने? चौबीस हज़ार स्टूडेंट छाटे गए हैं और हमारे पास बचे कितने दोस्तों? उनतीस हज़ार। जैसा कि पता है, पता था पहले से कि सौ गुना जो है स्टूडेंट को लगभग बुलाया जाएगा। तो अब सिर्फ जो कंपटीशन रह गया दोस्तों वो सिर्फ सौ का कंपटीशन रह गया है। अर्थात सौ पे कम मतलब ये हो गया कि सौ बच्चों में से एक बच्चे का जो है जो है सिलेक्शन होगा। पाँच दिन में क्या पढ़े क्या छोड़े, इस पे बात करने वाले हैं। कट ऑफ क्या हो सकती है दोस्तों, इस मुद्दे पर भी बात करने वाले हैं। और कितने स्टूडेंट बुलाए जाएंगे, यहाँ देखिए टिक लिखा दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे टिक नहीं रहेगा, सॉरी दोस्तों, यहाँ टीयर रहेगा, टीयर टू एंड थ्री के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे सॉरी उसके लिए। तो हम इसकी बात दोस्तों पूरा इस वीडियो में करने वाले हैं, ठीक है। अंत तक देखिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों हम आगे चलते हैं, ध्यान से चीज़ों को देखते रहिए। यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेंगे इसके सिलेबस की। अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे जेएसए का सिलेबस आपको पता ही है, कोई दिक्कत नहीं है। General awareness, general intelligence and reasoning, arithmetic, English language. एक सौ बीस क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों, एक सौ बीस मार्क के और दो घंटे का क्या रहेगा दोस्तों, ड्यूरेशन रहेगा। कितने आवर का दोस्तों? टू our का दोस्तों ड्यूरेशन है। कितने आवर का? दो घंटे का ड्यूरेशन रहेगा और माइनस मार्किंग भी है, ये चीज़ आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे स्टेज टू होगा, यहाँ पे स्टेज वन है और यहाँ पे स्टेज टू आपके लिए होगा कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जिसे हम बोलते हैं शॉर्टकट में सीपीटी। दोस्तों क्या बोलते हैं जिसे? सीपीटी बोलते हैं। तो the question paper shall be of fifty minute, fifty minute का होगा, हंड्रेड मार्क रहेगा, कंस्टिट्यूट ऑफ फिफ्टी क्वेश्चन, उसमें क्या रहेंगे दोस्तों, फिफ्टी क्वेश्चंस भी यहाँ पर रहने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए सिलेबस इसका दे रखा है, कंप्यूटर फंडामेंटल सेक्शन से दस क्वेश्चन, कीबोर्ड शॉर्टकट से दोस्तों दस, दस number, part three M S Word से दस क्वेश्चन, एम एस एक्सेल से दस क्वेश्चन, एम एस पावर पॉइंट से दस क्वेश्चन, इस तरीके से रहेंगे, ठीक है ना। दस क्वेश्चन, टू मार्क्स पर क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है। तो ये बात हो गई जो है दोस्तों यहाँ पे स्टेज टू। स्टेज थ्री की बात करें, स्टेज टू यहाँ लिख रखा है examination will be qualifying in nature. कहने का मतलब है आपको ओनली क्वालिफाई करना। स्टेज टू में दोस्तों आपको क्या करना है, क्वालिफाई करना है। स्टेज टू में दोस्तों आपको क्वालिफाई करना है। There will not be any penalty for wrong answer. Wrong answer के लिए कोई भी जो है दोस्तों आंसर मतलब आपके मार्क्स नहीं काटे जाएंगे। निगेटिव मार्किंग इन सी, यानी कि जो है दोस्तों निगेटिव मार्किंग नहीं होगा स्टेज टू में, ये बात हो गई। स्टेज थ्री की बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट की। Typing test thirty word per minute in English and thirty word per minute in Hindi, ये शुरू शुरू में था दोस्तों, लेकिन बाद में क्या कर दिया गया, आपको जो है बाद में नोटिस निकाला गया, आप हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं या इंग्लिश में टाइपिंग कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस में टाइपिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें यानी कि हमें अगर जेएसए को देना है, मतलब क्वालिफाई करना है, तो तीन स्टेज से गुजरना पड़ेगा। कितने स्टेज से? तीन स्टेज से गुजरना पड़ेगा। डीडीए की लगातार क्लासेस चलें, प्लेलिस्ट Dda 2020 के सारी वीडियोज आपके लिए हेल्पफुल है, जाकर देख लीजिए। अब थोड़ा सा अगर हम और बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे चीज़ों को समझिएगा, यहाँ पे चीज़ों को समझिएगा। यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स तो यहाँ पे फिलहाल के लिए दे रखा है डियर, यूआर के लिए forty percent, S T S C के लिए थर्टी परसेंट, एस टी के लिए थर्टी परसेंट, ओबीसी के लिए थर्टी फाइव परसेंट। लेकिन हम इस मुद्दे पे कट ऑफ पे लास्ट में आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे बात करेंगे एक स्टूडेंट जो कि नाम इनका है, ध्यान से देख लीजिएगा, इसी इन्हीं स्टूडेंट के डिमांड पर ये वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन सबका भला हो जाएगा। सर जे JSA की कट ऑफ क्या रह सकती है? ओके वेट, योगेश कुमार जी का एक कमेंट था जिसके ऊपर मैं यहाँ पे वीडियो यहाँ पे लेकर आया हूँ। ठीक है दोस्तों, आप सभी के लिए सिलेबस जो है पता है, जो स्टेज वन का सिलेबस यही एक सौ बीस क्वेश्चन ये सिलेबस है, ठीक है, इसमें कंप्यूटर और हिंदी नहीं है, ठीक है ना। तो चीज़ों को हम अंत तक लेकर जाने वाले, पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे बात करने वाले हैं दोस्तों, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी दोस्तों, दो सौ बानवे। नोटिफिकेशन रिलीज कब हुआ, सत्रह मार्च दो हज़ार बीस को। लास्ट डेट कब था दोस्तों, पंद्रह मई, एक्सटेंड कर दिया गया था। और यहाँ पे जो एग्जाम डेट है जेएसए की मैं बात कर रहा हूँ, आठ नौ और दस नवंबर को है। क्या है, आठ नौ और दस नवंबर को। और रिजल्ट टू बी अनाउंस, अर्थात रिजल्ट अभी नहीं पता है। तो ये इसका प्रोसेस क्या है, मोड ऑफ एग्जाम आपको पता है, ऑनलाइन है और टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है ना। तो दोस्तों हम अपने असली मुद्दे पर आ जाते हैं जिसको मैं आप सभी को छोड़ा था। ध्यान से चीज़ों को समझिएगा। यहाँ पे हम असली मुद्दे पर आते हैं दोस्तों, ध्यान से चीज़ों को समझिए। अब हम यहाँ पे बात करते हैं स्टेज टू के लिए कितने स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा, स्टेज थ्री के लिए कितने स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा। पहले तो आप ध्यान से चीज़ों को समझिएगा। सबसे पहले क्वालिफाइंग मार्क आपके लिए दिया है ना, you are forty percent, लेकिन जो दोस्तों एग्जाम्स होते हैं ना, क्वालिफाइंग मार्क you are के लिए फोर्टी परसेंट दिया है, मान सकते हैं, क्वालिफाइंग मार्क मैंने आपको दिखाया है। लेकिन दोस्तों ध्यान से समझिएगा, अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स अगर क्वालिफाई कर लेते हैं ना, तो यहाँ पे बनेगी कट ऑफ। क्या बनेगी दोस्तों, कट ऑफ बनेगी, ठीक है ना। और आपका जो सिलेक्शन होगा दोस्तों, आप सभी को पता है, सिलेक्शन होगा दोस्तों स्टेज वन के मार्क्स बेसिस पर। किसके दोस्तों, स्टेज वन के मार्क्स पर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सिलेक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पे जो कट ऑफ बनने वाली है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा, आपको ये नहीं सोचना है कि हमें फोर्टी परसेंट नंबर ला देना तो हमारा सिलेक्शन पक्का हो। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो फिर आप कहीं ना कहीं गलत सोच रहे हैं। तो जैसे एक सौ बीस है ना, एक सौ बीस का चालीस परसेंट निकालेंगे तो चालीस बट्टे सौ यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, बारह चौक अड़तालीस। आप अपने दिमाग में ये मत रखिएगा कि 120 में से हम 48 नंबर अगर ला देते हैं तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, ये अपने मन में मत रखिएगा, ठीक है ना। क्योंकि दोस्तों स्टेज टू के लिए दोस्तों मैं देखा हूँ कम से कम जहाँ तक मेरा अनुमान है फिफ्टीन टाइम्स स्टूडेंट को बुलाया जाना चाहिए। कितने टाइम्स दोस्तों? फिफ्टीन टाइम्स। दोस्तों ये मेरा खुद का पर्सनल अनुभव है, मतलब पर्सनल जो है अब मैं बता रहा हूँ अपने अनुसार। आप बताइएगा कि कितने आपको क्या लग रहा है। मेरे अनुसार तो फिफ्टीन टाइम्स बुलाए जा सकते हैं, लेकिन आपको क्या लग रहा है कि स्टेज टू के लिए दोस्तों कितने टाइम्स बुलाए जा सकते हैं, ठीक है ना, अपने अनुसार बताइएगा। यहाँ बात करते हैं दोस्तों, चूँकि दोस्तों देखिए स्टेज थ्री भी है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी है, तो कहीं ना कहीं मैं बात करता हूँ अगर दो सौ बानवे पोस्ट है, अक्सर तीन सौ पोस्ट मान सकते हैं। अगर यहाँ पे पंद्रह गुना बुलाया जाएगा, पंद्रह सोलह सौ, यानी कि अगर हम बात करेंगे तो पैंतालीस सौ के आसपास या पाँच हज़ार के आसपास दोस्तों स्टूडेंट को स्टेज टू के लिए बुलाया जा सकता है। तो क्वालिफाई मार्क वहाँ पर मायने नहीं रखेगा, आपके लिए कट ऑफ मार्क रखेगा दोस्तों। देखिए इससे पहले कट ऑफ किया गया था, इससे कोई मतलब नहीं है। अब जो एग्जाम के लेवल हो गया दोस्तों ना, पहले के एग्जाम के लेवल में आपके एग्जाम के लेवल में दोस्तों बहुत ज़मीन आसमान का अंतर है। और जो कट ऑफ दोस्तों बनेगा ना, वो मैं बता दे रहा हूँ कि जो आपके पेपर के अनुसार बनेगा कि पेपर कैसा था, मीडियम लेवल था, इजी लेवल था, मॉडरेट था या टफ था। लेकिन अगर आप सोच रहे होंगे कि सर आप बता दीजिए कि हम कितना जो है करके आए ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए, हम स्टेज टू में, स्टेज वन में किसी भी तरह के डाउट में ना रहें कि हमारा सिलेक्शन नहीं हो सकता है। तो दोस्तों ध्यान से समझ लीजिएगा, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप कम से कम दोस्तों एट्टी प्लस लाने का प्रयास करिए। कितना दोस्तों? एट्टी प्लस लाने का प्रयास करिए, ठीक है ना। चूंकि दोस्तों ध्यान से समझिएगा, जो पटवारी का Dda Patwari का उसके मैं स्ट्रेटेजी लेकर आऊँगा, क्योंकि उसमें प्री है मेंस है, ठीक है ना, और पटवारी के लिए अलग से मैं वीडियो लेकर आऊँगा। लेकिन दोस्तों इसमें तीन आपके एग्जाम हो रहे हैं। कितने एग्जाम हो रहे हैं? तीन एग्जाम हो रहे हैं दोस्तों। तो अगर आप जो है 120 में से अगर आप 80 मार्क्स लाते हैं ना, कितना दोस्तों, अगर 120 में से अगर आप 80 मार्क्स लाते, 80 प्लस लाने का दोस्तों प्रयास करिए बस, तो आपका सिलेक्शन दोस्तों कोई भी नहीं रोक सकता है, ठीक है ना। ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। बस आप लोग मेहनत करिए और जो भी क्लासेज मेरे यूट्यूब चैनल पर चल रही प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, Dda 2020 करके है, और आपको वहाँ पे पूरा चीज़ मिल जाएगा। दोस्तों एक बात और बता दे रहा हूँ, स्टेज टू में जो कंप्यूटर के जो क्वेश्चन आएंगे दोस्तों ना, सबसे बड़ी खासियत है, टेलीग्राम पे मैंने 500 क्वेश्चन का पीडीएफ भेजा है, दो पीडीएफ भेजा है, एक पाँच सौ पाँच सौ कंप्यूटर क्वेश्चन है और एक जो है दोस्तों आपके जो है चैप्टर वाइज क्वेश्चन है। कैसे दोस्तों है क्वेश्चन, एक जो है दोस्तों चैप्टर वाइज क्वेश्चन है। तो उन दोनों पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिए। स्टेज टू में दोस्तों कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है ना। मेरे साइड से जितना भी हो पाएगा मैं इतना हेल्प करूंगा, बाकी जो भी मैं बता अपने अकॉर्डिंग बताया हूँ दोस्तों। बाकी कोई भी दिक्कत होगी कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। और आपको क्या लग सकता है कट ऑफ कितनी जा सकती है, आप अपने अनुमान जो है दोस्तों कट ऑफ अपने अनुसार दोस्तों बताइएगा, बाकी मैं अपने साइड से बता दिया। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Exam Takwarriors और चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना एकदम मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Exam Takwarriors Baijnathsir के साथ।